democracy, republic, ये polity की वो दो टर्म्स हैं जिसमें बहुत से एस्पिरेंट्स को कंफ्यूजन रहता है। आज इस पर्टिकुलर लेक्चर में आप इन दोनों ही टर्म्स को बहुत अच्छे से समझ जाओगे, साथ ही इन दोनों के बीच में डिफ्रेंशिएट भी कर पाओगे और साथ ही आप किसी को समझा भी पाओगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले democracy से। देखिए, democracy को समझाने के पहले मैं चाहता हूं कि आप एक बहुत आसान सी बात समझो। ये तो आपको पता ही होगा कि हम जैसे आम लोग डेमोक्रेटिकली वोट करते हैं और कुछ इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स को चुनते हैं। ये जो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स हैं ये हमारे ही बीच के कुछ लोग हैं जिनको हम ही लोगों ने अपने ऊपर बैठाया, या मैं कहूँ संसद में बैठाया, या मैं कहूँ लेजिस्लेचर में बैठाया, या मैं कह दूँ इनको हमने अपना रिप्रेजेंटेटिव बना के भेज दिया कि हमारे लिए आप कानून बनाओ और हमें गवर्न करो। इसीलिए डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नेंस को सबसे फेमस कोट के थ्रू रिप्रेजेंट किया जाता है, of the people, by the people, for the people. I again repeat my words, of the people, by the people, for the people. क्योंकि यहाँ पे हमारे ही लोगों में से कुछ लोग ये इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव बनेंगे, हम ही लोग इनको चुन के भेजेंगे और हमारे लिए ही ये कानून बनाएंगे। ये होती है पूरी प्रोसेस किसी भी democracy में। इसीलिए यहाँ पे लिखा गया है democracy के नीचे rule of citizens. But obviously बात है, हम सिटीजन्स हैं, हमारा ही रूल हमारे देश में काम कर रहा है। कैसे? हम ही लोग कुछ लोगों को चुन के भेज रहे हैं और वही लोग हमारे लिए कानून बना के हमें गवर्न कर रहे हैं। इसीलिए लिखा गया है रूल ऑफ सिटीजन्स। मगर यहाँ पे मेजॉरिटी भी लिखा गया है। इस मेजॉरिटी शब्द का क्या डिफरेंस है और कैसे डिफरेंशिएशन क्रिएट कर रहा है? मेजॉरिटी शब्द आते ही हमें एक चीज समझ में आई कि यहाँ पे जो जनता है वो जनता का जो मेजॉरिटी थॉट होगा वही इस इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव का भी थॉट बन जाएगा, या मैं कहूं इस इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव को भी वही थॉट बनाना पड़ेगा जो मेजॉरिटी लोगों का थॉट है या आइडियोलॉजी है। तो मान लीजिए कि किसी दिन हमारे देश के सिटीजन्स की पॉपुलर विल हो जाए या मेजॉरिटी लोगों की एक विल, ये एक आइडियोलॉजी डेवलप हो जाए कि पूरे देश में नॉन वेज फूड को बैन करना है। हो सकता है ना, क्यों नहीं हो सकता, बिल्कुल हो सकता है।
तो हम लोग क्या करेंगे, क्योंकि हम मेजॉरिटी में हैं, मान लो कि पूरे भारत में सौ लोग रहते हैं, उन सौ लोगों में से अस्सी लोगों को ये लगता है कि भारत को नॉनवेज फूड से ख़त्म कर देना चाहिए, सिर्फ वेजिटेरियन फूड पे हम लोग स्विच कर जाएंगे। तो क्योंकि हम लोग मेजॉरिटी में हैं, हमारी ये आइडियोलॉजी, हमारा ये थॉट मेजॉरिटी में है, तो हम जीत जाएंगे। तो ऐसा कानून हम लोग पास करवा सकते हैं बहुत आसानी से। अगर अस्सी लोग सौ में से ये डिसीजन पे पहुंच जाएं कि नॉनवेज फूड को बैन करना है भारत से, तो ऐसा कानून बन सकता है बहुत आसान तरीके से। मगर यहाँ पे एक प्रॉब्लम हो गई। प्रॉब्लम ये है कि मेजॉरिटी लोगों की एक आइडियोलॉजी डेवलप हुई और उन्होंने एक कानून बनवा लिया, मगर फिर भी बीस लोग तो भारत के चाहते थे ना नॉनवेज फूड को खाना, तो हमने उनके राइट को डिमिनिश कर दिया। इसीलिए यहाँ लिखा गया है popular will of people prevail. Popular will का मतलब है जो मेजॉरिटी ऑफ लोग चाहेंगे, उनकी जो विल है वो हमेशा प्रिवेल करेगी। मगर यहाँ पे जो एक इंडिविजुअल का राइट था वो कहाँ गया? जो बाकी के ट्वेंटी लोग थे उनका थॉट, उनकी आइडियोलॉजी कहाँ गई? वो तो इस पॉपुलर विल, इस मेजॉरिटी ने ख़त्म कर दी। तो यहाँ से एक डिफरेंशिएशन आपको देखने को मिलेगा between the democracy and the republic. तो दोस्तों, जो republic होता है या जो देश republic होता है वो रूल ऑफ लॉ पे काम करता है। अब ये रूल ऑफ लॉ का क्या मतलब है? मतलब ये है कि भले ही मेजॉरिटी ऑफ लोग ये चाहते हैं कि नॉनवेज फूड बैन हो जाए, मगर इसके कारण अगर किसी भी इंडिविजुअल का राइट ख़त्म हो रहा है या डिमिनिश हो रहा है या हैम्पर हो रहा है, तो रिपब्लिकन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट ये कभी भी नहीं होने दे सकती, क्योंकि वहां पे रूल ऑफ लॉ प्रिवेल करता है। रूल ऑफ लॉ का ये मतलब है कि कानून जो उस लैंड का है, जिसे हम लॉ ऑफ द लैंड भी कहते हैं, वो अगर ये कहता है कि कोई भी एक पर्टिकुलर लाइफ स्टाइल या डाइटरी आइडियोलॉजी नहीं चलेगी, हर किसी को स्वतंत्रता है, जो भी वो खाना चाहता है वो खा सकता है, तो भले ही मेजॉरिटी सिटीजन्स ये चाहते हैं कि नॉनवेज फूड बैन हो जाए, हमारे देश में नॉनवेज फूड बैन नहीं होगा, क्योंकि रूल ऑफ लॉ के अगेंस्ट जा रहा है ये। मैं एक और एग्जांपल आपको देता हूँ, बहुत आसान सा। मान लीजिए कि किसी दिन हम सब लोगों का दिमाग खराब हो जाए और हम सब लोग चाहते हैं कि सती प्रथा फिर से शुरू हो जाए, क्योंकि ये सही भी है, जब किसी का हस्बैंड मर जाता है तो वो जी के क्या ही करेगी। हो सकता है ऐसा हो जाए, हमारा दिमाग कलयुग है ना।
तो भले ही ये मेजॉरिटी का व्यू पॉइंट हो जाए, मगर ये कानून कभी भी हमारे देश में पास नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि हमारे देश में रूल ऑफ लॉ काम करता है। रूल ऑफ लॉ ये कहता है कि राइट टू लाइफ जो कि फंडामेंटल राइट है वो सबके पास होगा, और अगर सती प्रथा को हमने वापस शुरू करने के लिए कानून बनाया तो इससे वो उसका जो राइट ऑफ इंडिविजुअल है वो हैम्पर हो रहा है, क्योंकि आप तो किसी को मार ही रहे हो। तो ऐसा कानून कभी भी पास नहीं हो सकता, भले ही मेजॉरिटी ऑफ सिटीजन ये चाहते हो। तो ये डिफरेंस होता है democracy में और republic में। I hope आपको थोड़ी सी क्लैरिटी आई होगी। साथ ही republic का आसान सा मतलब जो हर जगह आपको देखने को मिलेगा वो होता है कि जिस भी देश में हेड ऑफ स्टेट, हमारे देश में हेड ऑफ स्टेट कौन है? प्रेसिडेंट साहब। हेड ऑफ स्टेट जो है वो इलेक्टेड होते हैं। तो जिस भी देश में हेड ऑफ स्टेट इलेक्टेड होते हैं वो देश republic कहलाता है। ये इसको बहुत आसान तरीके से डिफाइन किया जाता है। बात करते हैं इंडिया की। देखिए, इंडिया डेमोक्रेटिक भी है और इंडिया republic भी है, जैसा मैंने अभी आपको एग्जाम्पल्स के थ्रू समझाया। हम ही लोग हमारे ही लोगों के बीच में से कुछ लोगों को चुन के भेजते हैं जो हमारे लिए ही कानून बनाते हैं। ये है डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। मगर ध्यान रहे, यहाँ पर republic फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट भी पिक्चर में आ जाता है, क्योंकि एक बार अगर हमने कुछ लोगों को चुन के भेज दिया तो वो अनशन कोई भी कानून नहीं बना सकते। They can pass any law in my favour, क्योंकि मैंने उनको चुन के भेजा है। क्या ये सही है? नहीं, ये गलत है। Because they have to abide by rule of law, they has to abide by rule of law. Rule of law checks and balances रखता है इन इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स में। तो कहने का ये मतलब है कि भले ही 80 लोगों ने चुन के इनको भेजा हो, मगर फिर भी ये इन लोगों के लिए जो चाहे कानून नहीं बना सकते, क्योंकि इन पे चेक्स एंड बैलेंसेस हैं। और किसके चेक्स एंड बैलेंसेस हैं? रूल ऑफ लॉ के। और रूल ऑफ लॉ कहाँ से आ रहा है? वो आ रहा है रिपब्लिकन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट से, जो भारत है। अब यहाँ पे जब हम democracy की बात कर रहे थे तो मैंने आपको बताया कि इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स को चुन के भेजना है। ये डायरेक्ट भी हो सकता है, इनडायरेक्ट भी हो सकता है। देखिए, डायरेक्ट democracy उन देशों में अपनाई जाती है जहाँ पे जनता कम होती है, जैसे स्विट्जरलैंड। मगर भारत में क्योंकि बहुत ज़्यादा जनता है, इसीलिए हम इनडायरेक्ट democracy की तरफ गए। इसी के साथ republic में जो हेड ऑफ स्टेट होते हैं वो इलेक्टेड होते हैं। ध्यान रहे, democracy और republic में दोनों ही फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट सिस्टम में इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं। ठीक है, जैसे हमने बात की ना कि जो हेड ऑफ स्टेट है republic में वो भी इलेक्टेड होंगे, democracy में जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो भी इलेक्टेड हैं।
democracy में हमने देखा कि माइनॉरिटीज़ को सेफगार्ड नहीं मिलते क्योंकि यहाँ पे मेजॉरिटी विल जो है वो प्रिवेल करती है, मगर republic में क्योंकि यहाँ पे रूल ऑफ लॉ काम करता है तो यहाँ पे माइनॉरिटी को भी सेफगार्ड मिलती है। दोनों में ही प्रिंसिपल ऑफ अकाउंटेबिलिटी काम करता है। कैसे? democracy में क्योंकि हम लोगों ने इनको चुन के भेजा है तो ये अकाउंटेबल है हमारे प्रति, इनको जवाब देना पड़ेगा कि काम क्यों नहीं करा। वैसे ही रिपब्लिकन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में भी अकाउंटेबिलिटी रहती है, चेक्स एंड बैलेंसेस रहते हैं। इसके बाद एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ध्यान रहे, democracy में जो सोर्स ऑफ पावर होती है वो जनता होती है, जनता चुन के भेज रही ना रिप्रेजेंटेटिव्स को। मगर republican form of government system में जो सोर्स ऑफ पावर है वो संविधान है। संविधान वो लॉ बताता है जिसके बाहर रिप्रेजेंटेटिव भी कानून नहीं बना सकते। तो ये डिफरेंस होता है democracy और republic के बीच में। मैं उम्मीद करूंगा कि आज के बाद democracy और republic जब भी शब्द आएंगे तो आप इनसे कभी नहीं घबराओगे। देखो, यूपीएससी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते हैं। Democracy's superior virtue lies in the fact that is calls into activity. Question ये कह रहा है कि democracy का सबसे सुपीरियर वर्च्यू क्या है, वो क्यों बहुत ज़्यादा बढ़िया चीज़ है, बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ है, ऐसा कुछ पूछने की कोशिश कर रहा है। जवाब है because it calls into activity the intelligence and character of ordinary man and women. कैसे बोल सकता हूं मैं? देखो, यहां पे democracy में हमने क्या देखा, हम जैसे आम लोग कुछ इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स को चुनेंगे, या मैं कहूं रिप्रेजेंटेटिव्स को चुनेंगे। तो इन लोगों को चुनने के लिए हमने क्या करा, हमने एक डिसीजन लिया। डिसीजन लिया ना, दो लोग खड़े हुए थे चुनाव में, हमने किसी एक को जिताया। तो जब भी हम डिसीजन लेते हैं तो हमारी इंटेलिजेंस चेक होती है। तो उस इंटेलिजेंस और उस कैरेक्टर को बढ़ावा देता है ये democracy of ordinary man and women, हम जैसे आम लोगों की इंटेलिजेंस और कैरेक्टर को बढ़ावा मिलता है, ये थ्रस्ट देता है democracy. तो ये इसका ए जवाब था। एक और क्वेश्चन यूपीएससी सीसैट 2017, इसको आप खुद से अटेम्प्ट करिए, आपको समझ में आएगा। यहाँ पे बात चल रही है मैच्योर democracy की। तो मैं उम्मीद करूंगा कि democracy और republic के बारे में सारे ही पॉइंट्स आपके दिमाग में क्लियर हो चुके हैं। That's it from my side for this particular topic. In the end, keep shining, have a good day.